हेलो दोस्तों वुल्गाम चैनल मैं राजशी गायन और आज मैं आपको डंबल डेट्रीट के बर्वें बता हुआ इस डंबल डेट्रीट आप दो तरह किसे कर सकते हो एक तो कॉन्वेंशनल जो ट्राइशनल है और दूसरा सुमो डेट्रीट के दॉल्ग भी कर सकते हो बट ब आए देख लेते हैं आज के workout session सबसे पहले ध्यान देने वाली बात है आपका stunts जो आपका leg stunts होगा वह आपके कमर के बराबार जितना आपके कमर की चौड़ाई है तो width of your waist उस नहीं हिसाब से आपको पैर को open रगना है the first position और जो आपकी hands होगा dumbbell को इस तरह से आपने साइ आपकी नहीं जाएगा आपका दिल जमीन पे रहेगा कमर को एक normal middle position में रखना है जिससे धाना deep करे ना जाना उपर करे उसके बाद को पपड़ेंगे और फिर स्था लेगे जब आप straight उठेंगे तो उठने के बाद squeeze करना है आपका जो बड्स को आपके group muscles को squeeze करना है से आपको पैटन आएगा अब हम perform करके दिखा थे आपको पहले first stunts फिर style से पकड़ा ताम ने नज़र आपके बैक ने आपके बैक ने आच नहीं करेंगा टीक है ऐसे बैक ने आच नहीं करेंगा विशूट से कीपो बैक स्टेट अप अब और ध्यार दन्टापक नीज तो से जाड़ा आगे नहीं है जब first उतना है और फिर भीरे से नीचे आप भीरे से नीचे आप भीरे से नीचे आप इसका दूसरा भरीक्शन के तोर्पे अभी first नाए size से क्या अब डंब को फर्ट पे राके इस exercise को कर सकते हैं देखीजि अब डंब कर सकते हैं तोर्पे इस एक तरी इसे कंपाउंड मूब्मेंट है जिसमें आपके पूरा बैक अपर बैक पो छोगें लोगा और बीपैक क्यों इसका नाम डेट पड़ा रहता है हम उसको उठा के स्ट्रेंट तो इसका एक दूसरा देगेशन्स है जो पिसिकली स्मोर डेट लिट कहते हैं तो इसके लिए फर्स्ट जो आपका रहेगा स्टांग सुमो स्टैंस है उस्टैंस में आपको इस तरह से खोलता है जिसमें आपका कॉंपड़ेबल पैर ओपें रहे और ध्याते जब नीचे जा जिदना जाना है ताकि आपका डंडल को कॉंपड़ेबली उपकर सके और अगरा स्टाइब कोलिशन लाएगा अब यहां से फर्स्ट मैंने लिप्ट किया इसको आप देखिए नीचे गया अगर इसको नीचे से पकड़ेंगे तो यह अंडराम ग्रीफ हो गया तो मैं एक हाफ से ओवर रांग और दूस्रे हाफ से अंडराम ग्रीफ किया जाता है यह पकड़ा एक हाफ मेरा अंडराम है दूसरे हाफ अंडराम बैक को स्ट्रेट राखते हुए मैंने लिप्ट किया इस पोलिशन से मुझे अब इसका साइज करना है जिए आपका जो थाइस है वो जमीन के पैरलल पे जाए इतना ही आपको निचे जाना है फिर आप फोर्स कुमिए फिर धीरस निचे जाएए आपको इसमें ध्यान रखने वाली बाते हैं जब भी आप घर में कोई भी वेट उठाइए तो कपी भी कमल से बेंग करके मनलब इसकरा से नहीं उठाना ओके और और उस हमेशा पहले गुदने को ग्रेंग करना है फिर उस चीज को पकड़ना है और फिर उसको लेट करना है ये ये सही तरीका है एक और गलिएशन से है ये आपका जो बैक आप ब्रथाइज है हैंस्विंग मसल को स्रॉंग करने के लिए फस्ट आपका स्टन्स आपका स्टन्स कमट इतना है उतना ही पेर ओकन होगा हलका सफ चोग को स्लाइट ओपन कर सकते हैं और फिर आप डबल को आप स्टेट लेक डेट जीड में ज्यादा वेड नहीं लेना है इसके आपका इंजूरी हो सकते हैं तो आप एक कमफुटेबल वेड ले सकते हैं पहले आप उसको ट्राइकल के टेह लिजीगा तो वो वेड आपके लिए इजी है कि नहीं है आपका बहुत कार्ड नहीं जाएगा जाएगा बैक हमेशा स्टेट रहेगा आपका जो बैंड होगा वो आपके हिप से होगाएगा तो यह टेट लिग एक्सराइज को आप शुरूर में 6 तो एक टैम कर सकते हैं तीन सेट यह दो सेट के लिए अगर एक से दो वीग आप इसको एक्सराइज को वीग त्री डेस कर सकते हैं उसके बाद आप इसको थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं युपिटेशन जैसे आप 12 बढ़ आपको अलक बीडिलिंग की शौक है तो आप इसका हाई कैसे का सकते हैं और वेट मींदेश कर सकते हैं ऑगर घर में बेसिक फिटनेश बरा आ तो आई थिंक इस शॉपिशे लिए तो दोस्तों इस वीडियो चाहिए तो आपने दोस्तों और चार करना खुद आपके यपने केले नच्ट, टेके ये, बाइ!